किसान भाइयों, आपने इस तरह के अपने खेतों में काफ़ी पौधों को देखा होगा। आज मैं इस टॉपिक पे पूरी वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ और ये मैं दो भाग में आपको बताने वाला हूँ। तो आज मैं इसको डिटेल ना बता के केवल और केवल ये बताऊंगा कि इस पौधे को आप जो देख रहे हो, इसकी जड़ या इसके आलू काफ़ी सुरक्षित हैं, इसकी पत्तियां काफ़ी डैमेज हो चुकी हैं। इसका मतलब ये है कि जो पत्तियां हैं वो पूरी तरह खुली हुई नहीं है, सुकड़ी हुई हैं। अब ये बीमारी आपको मिर्च में या काफ़ी और फसल में, इसके साथ साथ अब आलूओं में भी देखने को मिल जाएगी। और इसकी बराबर वाली अगर पत्तियों को देखोगे तो वो बिल्कुल साफ है और ये काफ़ी ज़्यादा रोग से ग्रसित हमें लग रहा है। यानी इसकी ना तो ग्रोथ हो रही है, ना ही इस पौधे को अभी मैं उखाड़ के दिखाऊंगा, ना ही इसमें ट्यूबर बन रहे हैं और ना ही वो अच्छी तरह ग्रोथ कर रहे हैं। तो आप इसको देखिए और फिर मैं अभी आपके लिए वीडियो में काफ़ी कुछ बताने वाला हूँ और ये वीडियो भी काफ़ी अलग हटके होने वाली है और इसके रोग के बारे में हम काफ़ी प्रैक्टिकल कर रहे हैं। तो इसमें आपके लिए कुछ ज़रूरी बातें मैं आपको बताऊंगा। तो मैं अभी जो प्रैक्टिकल कर रहा हूँ इसके बारे में, यानी काफ़ी खेतों में मैं इसको देख रहा हूँ और अपने खेतों में कुछ मैंने ट्रायल किया है, तो ये जो पत्तियां हैं ये खुलना भी शुरू हुई हैं। लेकिन इसमें आपके लिए ये देखना ज़रूरी है कि इसकी जड़ कैसे हैं। यानी काफ़ी लोगों के खेतों में मैंने देखे हैं सुकड़े हुए पौधे में जड़ गलन रोग भी चल रहा है, लेकिन इस पौधे में जड़ गलन तो नहीं है, लेकिन आलू बिल्कुल सुरक्षित है, जड़ भी सुरक्षित है, लेकिन ये जो पौधा है वो सुरक्षित नहीं है, वो पूरी तरह सुकड़ा हुआ है। और आप पूरे खेत को देखिए, इसमें कहीं कहीं आपको जरूर देखने को मिल जाएंगे। और ये जो बीमारी है चिप्सोना वन में आपको दिखा रहा हूँ, चिप्सोना वन वाले खेत में, हालांकि ये अब जो पौधे हैं आपको और वैरायटियों में भी देखने को मिल जाएंगे। चिप्सोना वन में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे, लेकिन काफ़ी और वैरायटियों में भी ये देखने को मिल जाएंगे। अब आप इसमें गौर कीजिए, ये जो पौधा देख रहे हो इसकी पत्तियां बिल्कुल साफ हैं और ये इसके बराबर वाला पौधा है, इसमें थोड़ी हल्की सी पत्तियां मतलब ऐसी लग रही हैं कि थोड़ा सुकड़ापन सा दिख रहा है, जबकि ये वाला ये वाला जो पौधा ये सुरक्षित है। इसके बराबर जो पौधा लगा हुआ है ये हमारा वायरस से ग्रसित पौधा है। अब इसके संपर्क में आने से बराबर वाले जो पौधे हैं उनमें भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम देखी जा रही है। अब ये पौधा आप कह रहे होंगे कि ये तो कटा हुआ है, इस वजह से प्रॉब्लम है। भाई ये इस वजह से प्रॉब्लम नहीं है, आप चाहे सही आलू हो चाहे कटा हुआ हो, ये जो पौधे हैं कुछ पौधे आपको वायरस की वजह से ये देखने को मिल जाएंगे। लेकिन एक होता है sukora rog, वो जो सुकोड़ा होता है उसको तो सही किया जा सकता है, लेकिन वायरस को आप सही नहीं कर सकते हो। अगर इसमें आप किसी भी दवाई का अगर उपचार करते हो तो वो आपका वेस्टेज जाएगी। और इस चिप्सोना आलू पे देखिए फूल आना भी लगभग शुरू हो चुका है, क्योंकि ये आलू आज सैंतीस अड़तीस दिन के लगभग हो चुका है और अब इस पे लगभग पैंतालीस दिन पे फूल पूरी तरह खिलना शुरू हो जाएंगे। तो आप इस पौधे को बड़ा ध्यान से देखना, अभी मैं पूरा इसके उखाड़ के दिखाऊंगा, फिर आपके लिए काफी डिटेल में इसको मैं बताने वाला हूं। देखिए इस समय आपके इसके पौधे को देखोगे, नीचे अपने आप ही इसके पत्ते सूख सूख के गिर रहे हैं, मतलब इसमें ना तो जान है पौधे में ना कुछ है। इस वजह से ना तो इसकी जड़ डेवलप कर रही है और ना ही इसमें जो ट्यूबर है वो डेवलप कर रहा है। हालांकि इसकी जड़ आप देख रहे हो कोई भी जड़ गलत नहीं है, जड़ एकदम साफ है, लेकिन इस पर ट्यूबर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। सैंतीस अड़तीस दिन में भी आपको इसमें ट्यूबर देखने को नहीं मिल रहे हैं। यही आपको मैं बताना चाह रहा था, ये ही तो वायरस होता है जो इसके ट्यूबर को भी नहीं बनने देता है। जब जबकि इसका पौधा अच्छी तरह ग्रोथ भी कर रहा था उस समय, लेकिन ये जो वायरस होता है ये शुरुआत से ही जमीन से चलता है और जो आपका सुकोड़ा रोग होता है वो ऊपर पत्ते आने के बाद सुकुड़ते हैं। जैसे आप इसके बराबर वाले पौधे को देखोगे तो इसमें ट्यूबर भी बन रहे हैं और एक ही दिन की बुआई है और एक ही आलू है। आप देखोगे इसके ट्यूबर भी बन रहे हैं और इसमें साथ साथ आप देखोगे इसके जो ट्यूबर हैं काफी दूरी तक भी जा रहे हैं। आपको मैं अच्छी तरह दिखा दूं, इसके अभी मैं दिखाता हूं आपके लिए। इसमें अगर मैं नीचे तक नहीं खोद रहा हूं, केवल ऊपर ही खोद रहा हूं। ये ऊपर वाले ट्यूबर हैं, यानी नीचे वाले ट्यूबर और मोटे हो गए होंगे। ये तो आपके ऊपर ऊपर वाले में ट्यूबर आपके लिए दिखा रहा हूँ। इसमें देखिए आप ट्यूबर देखिए काफी दूरी दूरी तक जा रहे हैं। तो ये जो पौधा है बिल्कुल सुरक्षित है। इसकी अगर पत्तियों की बात करूं, पत्तियां भी बिल्कुल सुरक्षित हैं, अच्छा अच्छा खाना पीना बना रही हैं। तो अब इसमें काफ़ी लोगों को ये समझ नहीं आ रहा कि ये सुकोड़ा रोग है या वायरस रोग है। तो इसके बारे में मैं कल जो वीडियो लेके आऊँगा उसमें आपके लिए मैं दवाई के साथ पूरी डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपके खेत में ये इस तरह के पौधे हैं तो इनको आपको उखाड़ना ही होगा और बाहर फेंकना होगा। लेकिन इसमें काफ़ी किसान भाइयों की प्रॉब्लम ये है कि वो उनके खेत में अगर ज़्यादा वायरस है तो वो कितना वायरस उखाड़ेंगे तो उनका खेती खाली हो जाएगा। तो वो ऐसी गलती ना करें, वो उस बीज में ये ऐसे ही रहने दें और वो उस बीज को रिजेक्ट कर दें। तो ये वाली प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा भयानक प्रॉब्लम है और इस रोग का बस एक ही इलाज है कि आप इसको उखाड़ सकते हो, उसके बाद आप इसको दूर फेंक सकते हो। अब अगर मैं इसको नहीं उखाड़ता हूँ और ऐसे ही रहने देता हूँ तो ये मेरे खेत में काफ़ी ज़्यादा फैल जाता। और इसमें एक ख़ास बात ये है कि अगर इसमें ट्यूबर नहीं बनने हैं तो ये वायरस रोग है ना, ये आया कैसे है इसमें, यानी जो ट्यूबर से ही आता है और ट्यूबर भी इसमें बनने नहीं है, तो ये हुआ कैसे है? तो यही तो हमको इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है। काफ़ी किसान भाई इसको सुकोड़ा रोग मान के इसमें दवाइयाँ लगाते रहते हैं और मैंने भी इसमें काफ़ी टाइम पहले दवाई लगाना काफ़ी ज़्यादा उचित समझा था, लेकिन मुझे ऐसा खास रिजल्ट नहीं मिला है। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी हैं जिसमें इसकी पत्तियां खुल भी जाती हैं और किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा फायदा भी होने लगता है। लेकिन वो सुकोड़ा रोग जैसे लक्षण में देखा जाता है, वायरस वाले में नहीं। और यही हम गलती करते हैं कि सही तरह नहीं पहचान पाते हैं। अब जैसे मैं इन पौधे को उखाड़ के वहाँ से लेके आया हूँ और इनको उखाड़ने के बाद मैं इनको उस खेत में नहीं डालूंगा, इनको मैं दूसरी जगह डालूंगा जो कि इस पर कोई भी कीड़ा ना इसका रस चूस पाएगा, ना इसको देख पाएगा और ना ही किसी दूसरी जगह आलू पे जाके बैठ पाएगा। जैसे आपको मैं बता दूं, ये मैंने यहाँ फेंक दिया है कबाड़े में और यहाँ इसके ऊपर भी मैं कुछ डाल दूंगा जिससे कोई भी कीड़ा इसमें अंदर ना बैठे।
और ये भी सावधानी आपको बरतनी होगी। और कल मैं आपके लिए कुछ डिटेल में जानकारी लेके आने वाला हूं, तो वीडियो जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नमस्कार, thank you.